Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है lifting Shackle. आज हम जानेंगे lifting Shackle के बारे में। तो आज हम पॉइंट्स कवर करेंगे types of lifting Shackle, यानी lifting Shackle कितने प्रकार के होते हैं, parts of lifting shackle, lifting shackle से क्या क्या पार्ट्स होते हैं इसके बारे में जानेंगे। Written point on shackles, lifting shackle पे बहुत सारे पॉइंट्स रिटर्न होते हैं, उसका क्या मतलब होता है उसके बारे में जानेंगे। और लास्ट में जानेंगे how to calculate SWL, यानी Safe Working Load कैसे कैलकुलेट करेंगे किसी भी lifting Shackle का। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है हमारा types of lifting Shackle, यानी lifting Shackle कितने प्रकार के होते हैं। तो मेनली दो प्रकार के होते हैं, सबसे पहला है d shackle और सेकंड है बो शैकल। तो ये d shackle और बो शैकल क्यों बोलते हैं? ये बोलते हैं इनके शेप के अकॉर्डिंग। जैसे कि आप फिगर में देख पा रहे हैं, ये जो फर्स्ट शैकल है आपका ये डी शेप में है तो इसे हम d shackle बोलते हैं, और जो सेकेंड है आपका बो शेप में है तो इसे बो शैकल बोलते हैं। तो इसका जो शेप एंड साइज है इसके अकॉर्डिंग इसको डिवाइड किया गया है दो तरीकों में। सबसे पहला है d shackle और सेकेंड है बो शैकल। नेक्स्ट है parts of shackle. Lifting shackle के अलग अलग पार्ट्स होते हैं, जैसे कि आप फिगर में देख पा रहे हैं। ये जो आपका पोर्शन है इसे हम क्राउन या बो बोलते हैं। सेकेंड आपका ये जो आपका दिख रहा है पिन, इसे पिन हेड बोलते हैं। नेक्स्ट है इसका जो ओपनिंग है, इसका जो डिस्टेंस है इसको हम जॉ बोलते हैं। नेक्स्ट आपका ये जो दिख रहा है जिसमें आपका पिन हुक किया गया इसे हम ईयर बोलते हैं। और ये जो आप लंबा सा देख रहे हैं ये तो पिन है। और नेक्स्ट है यहाँ पे शोल्डर। तो ये इसके पार्ट्स हैं शैकल्स के, वो d shackle हो या बो शैकल हो, दोनों के पार्ट्स सेम होते हैं। नेक्स्ट है written points on shackle. Shackles पे काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मेंशन किए गए होते हैं, उसका क्या क्या मतलब होता है इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले आप देख पा रहे हैं यहाँ पे डब्ल्यू एल एल यानी वर्कलोड लिमिट। तो सबसे पहले आपका डब्ल्यू एल एल मेंशन होता है कि इस d shackle का या बो शैकल का कितना वर्कलोड लिमिट है, ये आपको देखने को मिलेगा। सेकेंड है आपका एंगल, यहाँ पे आप देख सकते हैं 45 डिग्री यहाँ पे एंगल मेंशन होता है। उसके बाद आपका मैन्युफैक्चरर, जो भी कंपनी से मैन्युफैक्चर किया है उसके बारे में उसका नाम यहाँ पे मेंशन होता है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं क्रॉस बाई, तो क्रॉस बाई द्वारा ये मैन्युफैक्चर किया गया है। नेक्स्ट आपको अगेन एंगल देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आपको इसका डायमीटर देखने को मिलेगा, कितने डायमीटर का ये है d shackle या बो शैकल। जैसे यहाँ पे वन देख रहे हैं तो वन इंच का है ये, तो यहाँ पे डायमीटर मेंशन रहता है। नेक्स्ट है आपका बैच कोड, जैसे देख पा रहे हैं पी फाइव जीरो, ये आपका बैच कोड है। नेक्स्ट यहाँ पे एक मार्क होता है चेक मार्क, इससे पता ये चलता है कि जो ये d shackle है या बो शैकल इसे चेक किया गया है आफ्टर मैन्युफैक्चरिंग, जब भी इसे मैन्युफैक्चर किया गया उसके बाद इसका चेक किया गया है। तो यहाँ पे अगर टिक मार्क है तो ये चेक्ड है। तो ये सारे चीज़ें मेंशन होता है d shackle पे या बो शैकल पे।
नेक्स्ट है SWL कैलकुलेशन, यानी Safe Working Load कैसे कैलकुलेट करेंगे किसी भी d shackle का या Bow shackle का। तो सबसे पहला है कि d shackle पे या Bow shackle पे आपका रिटर्न होता है Safe Working Load, जैसे कि आप फिगर में देख पा रहे हैं W L L eight point five ton है इसका, यानी वर्क लोड लिमिट फाइव टन है, ये पहले से मेंशन किया गया है। अगर किसी पे मेंशन नहीं किया गया है तो एक फार्मूला है जो कि आप अप्लाई करके कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं डी स्क्वायर इंटू एट, ये फार्मूला आप जो आपका वायर रोप होता है उसे भी कैलकुलेट करते हैं, SWL उसका भी कैलकुलेट करते हैं, लेकिन इसमें हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी राउंड फिगर आपको कुछ पॉइंट आपको सही मिल जाएगा। तो देखिए कैसे कैलकुलेट करते हैं और ये एक्यूरेट आता है कि नहीं ये भी देख लेंगे। सो हमारा फार्मूला है डी स्क्वायर इंटू एट। तो यहाँ पे डी क्या है, डायमीटर है, जो कि यहाँ पे आपको दिया है वन, तो आपको यहाँ पे वन मेंशन करना है फॉर्मूले में। तो one into one into eight करेंगे आप तो आपका टोटल एट टन आएगा। और इसका जो Safe Working Load है जो मेंशन किया गया है एट पॉइंट फाइव टन है। तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि हंड्रेड परसेंट करेक्ट तो नहीं आएगा, लेकिन कुछ क्लोज उसके आएगा आपको। तो ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं, हाफ टन या थोड़ा बहुत आगे पीछे आ सकता है। तो ये फार्मूला अप्लाई करके आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ नॉलेज मिला होगा, कुछ इन्फॉर्मेशन मिला होगा। So thank you for watching, thanks.